हुआ है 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 गई सब्सक्राइब करना हो सकते एक लाइक एंड सब्सक्राइब करते हैं तो हमारे पास फर्स राउंड में ओनली सिंगल जब कर रहा है वैसे अगर हमारे पास डाउंड में नाइन आता है तो हम डिसक्रे साकते हैं को कि हमारी प्यूर स्कॉइंस ने जो जाएगी ना लेकिन भाई बंदा तो उनली इंवेलेट करने कालता है तो हम ड्रॉप कर देता है अब देखते हैं जो हमारे लैट में बंदे बैठ आंजये प्ले करते हैं या फिर ड बंदे के पास। अगर कोई बंदा भाई गलती से रिस्क लेता ना और तो बंदे की प्योर स्कॉइंस नहीं नहीं होती तो भाई लगा दिता है यह बंदा पॉइंट इसे बंदे को अंली सिंगल कार्ट चाहिए तो डिक्लियर करने के लिए वह ता च्छाक भाई किसी बंदे ने रिस्क करने लिया कोई नी गाइज अगेंड काड डिसीवड हो चुके हैं और इस वबर गाइज ओनली इन्वालेड काड़ हैं सो हम यहां पर डॉप ही करेंगे अगेंड वैसे जो राइट पर रहे हैं कुछ ज्यादा ही टाइम लगा रहा है मुझे लग रहा है किसे स्किप नी तो वीडियो काफी लोंग गए जाएगी ओके सो वाइनली गाइज जो राइट पर यह अगर यहां पर थोड़ी और एक्स्टा टन लग दी तो शायद यह बंदे भी डेक्लियर कर सकते थे वैसे वाइस बंदे के पास काफी उपी काड़ आये थे और इस बंदे के अभी भी जिरो पॉइंट है और हमारे फोर्टी पॉइंट हो चुके हैं सम्टिंग ऑल पेर के इकल पॉइंट है इलावा इस बंदे को शोड़ कर ओके सो अगेन काइस काड़ डिस्टीवड हो चुके हैं एंड इस बर काइस हमारे पास अगेन उनली सिंगल जोकर है तो इस बर मुझे लग रहा कि ट्रॉप ही करना पड़ेगा ओके बंद ने किंग निकाला है कोई ने हम ड्रॉप कर देते हैं रिस्कल नहीं लेते पेशन्स के साथ प्ले करेंगे अगर हम भाई रिस्क लेते हैं तो ऐसा भी हो जागता कि बंदे ने उनली सेक्न या फिर थर्टर में डेक्लेर किया तो हम तो इस राउन में इसी एर में राउड हो जाएंगे ना सुम्राउप कर देते हैं एंड जो लाट पे रहे रहे लेकर प्ले करता है फिर ऽॉप के यह बने बहुत कर देता है और डीलर वह इसी साथ जिस्किप हो जाती है वैसे करें बंद देक वास वह और इस इसे करता था ओर यहां पर टन लगश थाति काफी शायद हम रिस्क लेते तो भाई हमारी और से कोई से रही हो सकती थी ओके सो अगेन गाइस कार्ड रिसीवड हो चुक्क है एंड इस पर काइस मारे पास लॉंग टाइम के बाद काफी ओपी काड़ आया है काफ्र वेस एंड के सो इस बार तो लग रहा है कि हम डिकर पाएंगे संक ही मारे पास वैलेट अलए कर यह एंतो हम डिकले जो कर सकते हमके कर दो के बंडे 9 कला चलो 9Ayन कर लेते हैं है और अब अम काले देते हैं स्पिसमीन नाैन को अगर वैसे मारे पास हट में नैना आगा तो तब भी हम डिक्लेयर कर सकते हैं न meny कर देखते हैं काई कौन बंदा इस ऐर प्लेज़ कर रहा है जाते हैं कि डीलर प्लेज़ करें और इस बंदे के पॉइंट कर देता है अच्छा लेकिन भाई जो रिए और मुझे लग रहा हैै ऑगर इन की पर सक्कौा से रही नहीं noises Donc ये बंदे डाइट एलिमिट होने वाले हैं ओके बंदे बाइट निकाला कोई निक रोड़ा से कड़ करते हैं एंड गाइज देखो मारे पास इन्वैलिड कार्ड सेवन आता है मुझे लग रहा है बाई यहां पर टर्न लगने वाले हैं वैसा ही मारे पास किंग आने के चांसे बहुत जादा है क्योंकि क्वीन जोकर रहे तो बंदे या फिर एस निकाल सकते हैं देखो गाइज बंदे ने इस निकाला है तो सकता है कि यह बंद इसको फॉलो करते कलब में किंग निकाल दे और साथ हमारा साथ हो रहरा है इसका लीर और गेर तकर सकते हैं और अइसा ही विटकाइब यह बंद आ हो حकते हैं अगर इन पेंग नेhinी होती तो बाही देख सकते हो जो हैं लेट पे रहे यह बंदा तो ड्यार्क्ट इलेमेट अब राइट पर देखते हैं यह बंदा पॉइंट डाउन कर पाई जा फिल यह बंदा इस साथ इलीमेट हुचका ईया यह तिंग जादा पॉइंट से लौस नहीं हुआ ओके यह बंदा उनली 20.00 से लौस वाई इस बंदे प्रेसे बंद एक साथ कुछ गलती से नहीं हो गया वैसे वह बंदा रेजन हो सकता था लेकिन वह ऐसा ने गलती नहीं करता ओके सो अगेन गाइस कार्ड डिस्टीवड हो चुक है एंड इस वर गाइस हमारे पास अगेन काफी ओपी कार्ड है प्योर सेक्वेंस है और त्री ज करेगा लेकिन यह बनादा ट्रॉव कर देता है कोई नहीं गाइस इस बंद ने किंग आला किंग नहीं पर करेंगे एंड गाइस हमारे पास ही किंग आ चुक है तो इसी कोड कर देते हैं वैसे भी हमें ओनली सिंगल काड़े चाहिए स्पिस में एस आगा तो तब भी डेक्ल काफी खतरनाक प्ले कर रहा है कोई नहीं हम भी कलोड़े से काड़ पर करते हैं क्या पता हमारे पास डैमड़ सिक्स ही आ जाए लेकिन भाई हमारे का पास तो ओनली इन्वालर काड़ नाइन आता है तो मैं सोचाओ कि नाइन को रखलू और टैन डिसकाड़ कर दूँ और फ्यूचर हमारे पास हर्ट में क्वीन हर्ट में जे या फिर हर्ट में सेवन भी आगा तो हम तब भी डिक्लेर कर सकते हैं ना और अब हमारे पास गाइस काफी आफ्शन हो चुके हैं लेकिन भाई इस बंदे ने जेही निकाला सीरियसली बाई सब क्या ही बोलें शाहिद हो सकता है यह बंदा हर्ट में कुई नीडिसकाड़ कर दे लेकिन भाई इस बंदे टैन ही डिसकाड़ किया है और हमारा बसाट ब्रेक करवाद चुका ऐसा बंदे ने कोई नीक लोड़े से काड़ पे कर ने वाले हैं आई थिंक पॉइंट डाउन कर चुके होंगे ओके बंदे ने भाई अगें टैन निकाला है इससे पहले ही निकाल जाता तो क्या ही हो जाता कोई नी गाईज हम अगें कलोड़े से काड़ पिक करते हैं थोड़ा सा टाइम लेंगे सबार उनली सिंगल काड़ च जो बंदा ओपन ऐसे काड़ पिक करें वैसे इस बंदेने हर्ट में जे भी निकाला था लेकिन जो नाइन हमारे पास है इस वह से मैंने टैन को डिसकार्ड किया था और गाईज देख रहे हो कहां पे हमको ओनली सिंगल काड़ चाहिए था और कहां पे इस बंदे डिक्लार क और यह बंदा सिंगल जोकर से इसकार रहता क्या बात है बैए वैसे डिक्लेर भी यह बंदा कर सकता था अगर इस बंदे को पास टू वैलिड काड़ आते तो ओके सो अगेन गाईस काड डिस्टीवीड हो चुक है एंड इस बारे गाईस हमारे पास अगेन उनली सिंगल जो कर रहें लेकिन प्ले करना तो बनता है ना वैसे हमारे पास क्वीन का साइट तो रेंज हो चुका है अगर जे के लेटर कोई काड़ आता है तो भी कर लेंगे अधर्वाइज कि अधर्वाइज हमारे पास साइट रेंज हो चुका है तो मैं इसको डिसकार्ड कर देता हूं वैसे अभी भी हमारे पास थ्री इन वैलेट कार्ड है सो हमें वैलेट कार्ड भी तो बनाने होंगे गाईज वैसे 7 हमारे पास डवल है ओके वाहो क्या बात गाईज इस बंदे ने क्वीन ही डिसकार्ड कर दिया सो मैं सेवन को रखोंगा और शिक्स को डिसकार्ड कर देते हैं क्योंकि डबल है सो बंदा पी क्वी कर सकता है ना सो फाइनली काईज डिक्लेर करने के लिए ओनली हमको चाहिए ओनली सिंगल कार्ड एंड बाइट नाइं या फिर डान में ंली कील्मकार्ड कर सकते हैं बाई ये बंदा तो में यह रखोंगाई होगेँगा पक्काई होके और बंदे ने तैन भी काल दिया इस एकसाद फेनिश और यह बंदा इजल्मीट हो जोता हे किस बंदे को अलमेट होने के लिए ओनली फाइफ प्लस अपनल रगने चाहिए थे जो की अराम से लग जाते हैं वैसे इस बंदे को डिकलेर रखने लिए ओनली सिंगल कर चाहिए था घाई कारज बंदे का बैड लग ओके सो अगेन काइस कार्ड डिस्टीवड हो चुक है एंड इस बार गाइस हमारे पास ओनली सिंगल जोकर है सो बेस्किली मैं भी ड्रोव कर देते हैं वैसे अगर टू जब कर रहते तो मैं रिस्क ले सकता था लेकिन भाई अभी भी व्मारे पास आपशन है तो रिस्क क्यों ही ले ओके एंड गाईस देखते हैं इस बंदे के कार्ड भाई काफी ओपी कार्ड थे अगर यह बंदा काई किमीन डिस्कार्ड करते हैं तब भी हम डिक्लियार कर सकते थे हो कि हम कीमीन का सैट भी एक कर ले थे न ओकिए आप गाई देखो बंदे पास कितने ओपी कार्ड थे और जो डिलर रता जेंदा भी गईस ड्रोव कर देता है वैसे डिलर के पास कार्ड थे नहीं जैसे महारे पास थे वैसे उसे बंदेग पास इन्वालर कार्ड ही थे अब देते हैं गाईस हमारे 82 पॉइंट हो चुके हैं और हमारे पास डाउग करने का ओप्शन नहीं है ओके सो अगेन गाईस कार्ड डिस्यूड हो चुके एंड इस पर गाईस हमारे पास काफी ओपी कार्ड हैं मैं सकता हूं शायद हम डुक्लेयर भी कर सकते हैं अगर हममेरे पास वैक्क टो वैक वैडिक कर आते हैं तो अगर क्यूंद नहीं नहीं कर पाई तो कम से कम पॉइंट डाउन कर लेंगे मुझे इतना तो कॉंड्फीडेंस है ही ओके भाई बंदे ने तो ओपन ऐसे कार्ड किक क कर लेंगे और उसके बाद में एस को डिसकार्ड कर सकते हैं कि बंदिन भाई एड निकला चलो एड़ पिक कर लेते हैं क्योंकि हमें जो यह वैलिड कार्ड भी देचाहिए होगे न गाइस अब हम निकाल देते हैं डाउन में एस को या फिर टैन को चलो टैन को मैं डिसकार्ड कर देता हूं एस को मैंने इस वहीं से होल्ड रखा है क्योंकि बंदा जो है सैट भी रही कर सकता है न गाइस ओके लेकिन वही बंदा तो अगें एट निकालता है एंड गाइस हमारे पास दिएको हड़ किंग है चलो इसको डिसकार्ड कर देते हैं उसके डवल अब दांटकिंक कर सकता है और बंदा देखो टाइम भी लगा रहा है अंगे बाई को याई सब्कार्ड गडस कर जिस्से हमारस काड़ नहींच हो पाएं अगर बंदा कंगर कंकर कर दम सेट रहीं aper चाहिए डिकलेर करने के लिए वैसे बंदा जो एस के कर निकाले का तो तब भी हम डिकलेर कर सकते हैं और गाई देखो जिए बंदा तो एस कोई पिक कर लेता है कर सकते हैं भाई ओनली सिंगल कार्ड देदे जिससे के हम डिकलेर कर पाएं वैसे गाई मुझे नहीं लगता कि यह जो बंदा लिमेट होगा इतना टाइम लगा रहा है बाई सीरियसली ओके बंदेन भाई फोर निकाला कोई नहीं हम भी कलोड़े से काड़ पिक करते हैं अगे दमाग पहुत जदा खराब हो रखाता है यहां पर आगे काई चलो मैं सेवन को डिसकार्ड कर देता हूं कलब में अगर सेवन के कड़ें सेवन आगा तो हम सेट रहीं कर सकते हैं न वैसे डवल है बंदा पिक भी कर सकता है रिसक दो गाई लेना पड़ेगा न है इतिंक मु कोई नहीं कलोड़े से काड़ पी करते हैं मुझे गाईस ऐसा लग रहा किस बंदे को ओनली सिंगल काड़ जाई डेकलेर करने के लिए अंडर वन अप्शना मैं शावर हूं ओके गाई हमारे पास सिक्स आ चुका है मैं सोचाँ कि मैं सिक्स को डिसकार्ड कर दो लेकिन मैं नहीं करूंगा अब गाई हम अपना ब्रेक करने वाले हैं अपना जो है सैट किंग का क्योंकि काफी टन हो चुकि है हमारे पास किंग नहीं या सो मैं हर्ट मैं किंग को डिसकार्ड कर देता हूं क्योंकि वैसे हमारी पॉइंट डाउन हो रखे हैं सो इस वैसे इसी को डिसक कर जाए होगा तो पिक कर लेते हैं ओके एंड अगेन किंग को डिसकार्ड कर देते हैं कि अगर मारे पास टू आ चुका है सो मुझे कोई समय नहीं आ रहा था कि मैं टू को नकाल हूँ या फिर सेवन को निकाल हूँ क्योंकि अगर मारे पास कलब टू आ गया तो तब भी हम डेक्लियर कर सकते हैं छॉप सो इस वह सوق महरा सफेर्च में डू को डिसकार्ड कर देता हूं लेकिन भात ज्यwhere जिए झाल निकाल नहीं गाई देंगा टू के कोडिंग है तो यह तो गॉर्ण है जबंदा ये जो बंदा थ्री सओर्ट नẹ Goldman है कि यृठ छे हॉधर्ट एक मैं हमारे पाइब हाइब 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 आ चुका है सब्सक्राइब एक डिशक्राड कर देदें लेकिन बदा अ डिकार्डा ले Teil हुप और कि मदने फूर निकाला हुआ हुआ まあ हुआ पाोचा था की वाई फूर के साथ डिक्लेर हो करिक नई करन नई फूर वह है तो मैं सोचाँ कि five को डिसकार्ड करूं या फिर seven को चलो मैं seven को डिसकार्ड कर देता हूं इस बार और गाई देखो ये बंदा finally declare कर देता है है अब क्या ही कर सकते हैं हमने ता अपनी तर्व से पूरी कोशिश की थी लेकिन भाई इस बंदे का लग अच्छा था क्या ही कर सकते हैं कि दे रहे हो गाईज बंदे ने only single जोकर से डेक्लियर किया था और यह बंदा जो हमें सब्लेट पाइक क्वेस्ट कर देते हैं क्योंकि गाईज मुझे बहुत गुसा आ रहा था कि भाई यह जो बंद ले रहा है सिंगल जोकर भी नहीं भाई लेकिन गाईज अगर हम इन कार्सों से सर्वाइव कर पाए ना तो मेक शौर एक लाइक एंड सब्सक्राइब कर देना तो बस देखते जाओ गाईज गेंप्ले को एंड तक हमारे पास टू आ चुका है समेंस को डिसकार देता हूँ को इस बंदें ने टू के साथ सीक्वेंस रही चीते भाई क्या ही बोलें अब गाईज हम सोझें ते कि यह बना सैट रही कर रहा है लेकिन से बंदें सीक्वेंस रही कीते थे उक्टे बने ने टैन निकाला कोई नहीं क्लोड़ा से काड़ कोड़ते हैं और आश मारे पास six आ चुका है सो इसी को डिसकाड कर देते हैं क्योंकि फाइव काम अपसाइट तो ब्रेक करने वाले है नहीं वैसे मारे पास वैली रेंड हाई करना है सो यह और सक्वेंस रेंज उन्हें के चांसे बहुत ज़्यादा है मारे पास हट में टैन डावन में जैस पिर्स में नाइन कलब में कुई कलब में नाइन चांसे दो बहुत हैं गाईज लेकिन जहीं जो बंदा कार्ड डिसकाड करनी रावी तक तो ओके बाई बंद ने सिक्स ही निकाला है सीरियसली ओके और गाईज हमारे पास जब कर आ चुका है सो अब कौन सा कार निकालें वैसे जै को निकाल देते हैं अगर हमारे पास डैन में जै आगा तो तब भी हम सिक्स नहीं कर सकते हैं लेकिन बाई डैन में जै तो इस बंदे डिसकाड किया है क्या ही बोलें गाईज मुझे तो लग रहा है कि हमें अलिमेट होने बाले है नगाईज देखो ये बंदा को जादा ही खतरनाग प्ले कर रहा है सिरियसली कोई नहीं मैं नाइन कोई डिसकाड कर देता हूँ बस एक बार बंदा फॉलो कर ले गाईज जिससे कि हम जो प्यूर सेक्वेंस नहीं कर पाएं अन्द गाईज देखो डैन में जे डबल निकल चुका है क्या ही बोलें गाईज खैर अब हम क्वीन को डिसकाड कर देंगे ओके हमारे पास गाईज सेवन आ चुका है तो मैं डैन में क्वीन को डिसकाड कर देता हूँ कि डबल जो जे निकल चुका है तो हम टैन और क्वीन का क्या ही अब करेंगे टैन का मैं मारा हूं कि सैट रेंच हो सकता है लेकिन कमी इन तो हमारे लिए नहीं होगी ना ओके बाई जो राइड पी ना ये बहुत ही प्रो प्लेयर ये कड़ है सानी निकाल है सब बंदे नहीं जो कि हम पिक कर पाएं लेकिन फाइनली काईज हमारे पास च्लो डेस से नहीं ना चुका है और उसी इसी इसे साथ मारे जो हमारे फाइनली पी एर स्क्वेंश रेंज हो जो अंडड़ पोईंडल बंदा होता है ना आई में राइट पर यह बंदा क्लोड रे से काड़ करता है और ऐसी के साथ में स्रिफ्ट प्राइट करता है तो हम सेफ्ट कर लेते हैं कोई की लोस हम होना नहीं चाहते हैं अगर आप वीडियो जी लगी हो तो लाइक और सब्सक्राइब कर देना मिलते हैं गाइस नेक्स वेड़ में ओके बाई लव यू गाइस